हेलो एवरीवन, आज है 20 नवंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Urja Global के बारे में। देखिए बारह रुपये चालीस पैसे का ये शेयर है और आज तीन परसेंट का डिक्लाइन देखने को मिला ज़रूर है। पिछले एक महीने में देखोगे तो ज़बरदस्त तेज़ी है, तकरीबन 33 से 34 परसेंट की रफ्तार पकड़ी है, नौ रुपये से लगातार भागा है और आज के दिन इसने गिरावट यहाँ पर दिखाई है। बातचीत करेंगे इस कंपनी के बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए Urja Global एक महीने में बेहतरीन तेज़ी है। पिछले एक साल में अगर हम देखें तो ऐसी तेज़ी पहले भी आ चुकी है, एक बड़ी रफ्तार आई और बाद में वापस गिरा। देखिए 12 से 13 रुपए का जो लेवल है वो डेफिनेटली एक शॉर्ट टर्म के रेजिस्टेंस के तौर पर काम करता है। एक टाइम ऐसा भी था जब ये छः रुपये से तैंतीस रुपये तक गया था, उसके बाद भयंकर तरीके से ये गिरा भी था और वापस आ गया था छः रुपये पर। फिर कोशिश करी, फिर कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेट किया नौ से दस रुपये के आसपास, फिर एक बड़ी रफ्तार अभी पकड़ने की कोशिश कर रहा है। अगर बारह, अगर ये तेरह चौदह रुपये का लेवल तोड़ देगा ना तो फिर अगला लेवल बीस रुपये का होगा, लेकिन अगर नहीं तोड़ पाया तो वापस ये आठ नौ रुपये के आसपास भी आपको नज़र आ सकता है, क्योंकि ये इसका पैटर्न रहा है। तो ब्रेकआउट कहाँ पर है वो देखना ज़रूरी है यहाँ पर। इतना ही नहीं, कंपनी के बिजनेस को लेकर अगर हम देखें तो ये इनकी वेबसाइट है। पहले इनका जो बिजनेस था वो बहुत ही छोटा-छोटा बिजनेस था, ठीक है, जैसे कि सोलर हीटर की बात कर लो या फिर सोलर पैनल वगैरह की बात कर लो, बहुत ही छोटे-छोटे इनके बिजनेसेस हुआ करते थे। लेकिन अभी कंपनी ने खुद को ट्रांसफॉर्म किया है। अभी जो दो मेजरली इनके बिजनेस है वो है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का बिजनेस है और बैटरीज का बिजनेस है। अगेन मैं कह दूं, अगर आप ईवी बाइक को देखकर ज़्यादा एक्साइट हो रहे हो तो मैं बता दूं कि भाई साहब देखो, डिमांड भी होनी चाहिए इसकी, नंबर्स भी इनके अच्छे होने चाहिए, बैटरीज भी अगर आप देखोगे तो ठीक ठाक है। देखो ऑटो रिक्शा की जो बैटरी वगैरह होती है, ई रिक्शा की बैटरी वगैरह जो होती है वो ये कंपनी बनाती भी है, और देखा जाए तो डिमांड भी उतनी ज़्यादा नहीं है। प्रॉब्लम यही हो रही है इस कंपनी के साथ कि जो कंपनी बनाती है उसकी उतनी ज़्यादा डिमांड नहीं है, और यही वजह भी है, मतलब कि एज अ ब्रांड उतनी ज़्यादा इनकी डिमांड नहीं, क्योंकि इस सेक्टर में डेफिनेटली बहुत सारी और कंपनियां भी आपको जुड़ती हुई नज़र आएगी, ठीक है। तो इनकी गाड़ियाँ बिकती है कि नहीं, इनकी बैटरीज बिकती है कि नहीं, वो एक कंसर्न्स यहाँ पर ज़रूर होने वाला है, और यही इनके लिए शॉर्ट टर्म का सरदर्द भी है। जहाँ तक वॉल्यूम्स की बात करें तो जो तेज़ी आई है एक महीने में तैंतीस परसेंट की, उसकी सबसे बड़ी रफ्तार, उसकी सबसे बड़ी जो वजह है वो वॉल्यूम्स ही है। पाँच करोड़ के आसपास शेयर ट्रेड होते नजर है आज के दिन में। इतना ही नहीं, कंपनी को लेकर अगर हम देखेंगे तो कंपनी में अगर आप लास्ट कुछ ट्रांजेक्शन देखो तो बिकवाली के ज़्यादा नज़र आए हैं प्रमोटर्स के दो, दो हज़ार तेईस में।
बिकवाली के ज़्यादा ट्रांजेक्शन नज़र आए हैं यहाँ पर। इतना ही नहीं, डिविडेंड तो भूल जाओ कि ये आपको पे करेगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि कंपनी के रेवेन्यू लगातार डिक्लाइन हुए हैं। देखो कंपनी ने खुद को ट्रांसफॉर्म किया, ऐसे सेक्टर में इन्होंने एंट्री करी जो इनके लिए नया था, ठीक है, जैसे कि बाइक हो गया, इलेक्ट्रिक बाइक हो गया, और इवन बैटरीज वगैरह हो गया। बैटरीज हालांकि पहले भी थे इनके, लेकिन ये इनके लिए नया था। जो इनका मेन कोर बिजनेस था सोलर हीटर को लेकर कई सारी चीज़ें थी, वो धीरे धीरे इन्होंने मतलब कम कर दिया। और यही वजह है कि इनके रेवेन्यू में लगातार आपको एक ड्रॉप देखने को मिला। इनके प्रॉफिट्स अगर आप देख रहे हो तो भाई साहब वो ठीक नहीं है उतने ज़्यादा, मार्जिन उतना अच्छा है ही नहीं। आप खुद सोचिए कि कंपनी जो थी वो इनका परफॉर्मेंस अगर आप देखोगे ना तो मतलब 160 करोड़ के रेवेन्यू में अगर कंपनी सिर्फ 1 करोड़ का प्रॉफिट कर रही है तो मार्जिन बहुत कम है। अगर हम क्वार्टरली परफॉर्मेंस भी देखेंगे इस कंपनी के तो कुछ, कुछ एक्साइटिंग नहीं है, ठीक है। आप देखो पिछले कुछ क्वार्टर में इनका रेवेन्यू, क्वार्टरली रेवेन्यू 9 से 10 करोड़ का ही है, जो कि कम है। प्रॉफिट वाइज देखोगे तो भाई साहब नहीं है कुछ कुछ बेहतरीन नज़र नहीं आ रहा है। जहाँ तक बात करें इस कंपनी को लेकर तो इसका जो पी रेशियो है वो 314 का है। तो भाई साहब इनको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाने पड़ेंगे तब जाके वो इतने हाई वैल्यूएशन को जस्टिफाई कर पाएंगे। और यही दिक्कत भी है, 12 रुपये देखने में सस्ता लगेगा आपको, लेकिन यहाँ पर ये भी तो देखो कि भाई साहब वाकई में वैल्यूएशन के हिसाब से ये सस्ता भी है कि नहीं। और यही वजह कि कोई भी एनालिस्ट यहाँ पर बाइंग की रिकमेंडेशन नहीं दे रहा है। इनके फाइनेंशियल्स भी अगर आप देखोगे तो बहुत ही तेज़ी से डिक्लाइन हमने यहाँ पर देखा है। आप देखो जो जून तक इनके रेवेन्यू थे वो 30 करोड़ के आसपास थे, 25 करोड़ के आसपास थे, 40 करोड़ भी हुए थे। अभी इनकी जो रेवेन्यू है वो 10-11 करोड़ में सिमट रहे हैं। हालांकि प्रॉफिट मेरे हिसाब से लास्ट क्वार्टर का अच्छा था, 89 लाख रुपीस का प्रॉफिट था, जो उससे पहले के क्वार्टर में 55 लाख था, उससे पहले सिर्फ 9 लाख का था। हालांकि आपको बता दें कि पिछले साल प्रॉफिट इनका 1 करोड़ से भी ज़्यादा का था, ठीक है, तो उसके मुकाबले कम हुआ है प्रॉफिट। मार्जिन डेफिनेटली इनके बहुत कम है। तो भैया मेरे हिसाब से कंपनी को धीरे धीरे अपने मार्जिन्स में सुधार लाना पड़ेगा और जब वो सुधार आएगा तब शायद चीज़ें इनके लिए बेहतर होगी। जहाँ तक बात करें हम शेयर होल्डिंग की, तो जो प्रमोटर है उनके पास 22.56% की होल्डिंग है, जो पहले 30.18 थी। प्रमोटर अगर आप देखोगे तो लगातार अपनी होल्डिंग को बेच रहे हैं। यहाँ पर दिसंबर में जो होल्डिंग 30.18% की थी, मार्च में घट के वो 28.65 पर आए, जून में घट के वो 27.14 पर आए और उससे ज़्यादा सितंबर में 22.56। और मुझे हैरानी नहीं होगी कि अगर आने वाले टाइम में ये जो तेज़ी आ रही है उसका फ़ायदा कहीं प्रमोटर ना उठा ले अपनी होल्डिंग बेचने के लिए, क्योंकि देखा जाए तो खरीदारी रिटेल वालों ने ही करी है। 63.64% की होल्डिंग थी रिटेल इन्वेस्टर्स की, आज वो बढ़कर 70.38 पर आई है। तो जो छोटे निवेशक है वो खरीद रहे हैं यहाँ पर, और जो प्रमोटर्स है वो लगातार बेच रहे हैं यहाँ पर। और जो बड़े-बड़े फंड हाउस है, चाहे वो म्यूचुअल फंड्स हो, डोमेस्टिक हो, एफ आईज हो, उनके पास होल्डिंग, जैसे कि म्यूचुअल फंड और डोमेस्टिक के पास तो कुछ भी नहीं है, और एफ आई के पास बहुत कम 0.07% की ही सही, लेकिन बहुत ही छोटी सी होल्डिंग है ये। तो यहाँ पर ओवरऑल मैं अभी के लिए इतना ही कहूँगा कि देखो यार, ऑपरेटर का यहाँ पर गेम है, जो तेज़ी आ रही है एक महीने में जो 33% की तेज़ी है उसकी कोई वजह नहीं है। पहली चीज़, मैंने पिछले एक हफ्ते के, दो हफ्ते के, तीन हफ्ते की न्यूज़ वगैरह देखी है, कोई तेज़ी वाली खबर यहाँ पर नहीं है जिससे ये कहा जाए कि हाँ भैया चीज़ें बहुत बेहतर हो जाएगी, तो तेज़ी की कोई खबर नहीं है। और यही वजह है कि मैं अभी शॉर्ट टर्म के लिए इसको अवॉइड करना ज़्यादा पसंद करूँगा। और स्पेसिफिकली ये अभी जिस प्राइस रेंज में है, जो कि बारह साढ़े बारह रुपये का जो प्राइस रेंज है, वो प्राइस रेंज मेरे हिसाब से ऐसा है जहाँ पर एक रेजिस्टेंस बैठा हुआ है, ठीक है। अगर हाँ, अगर ये 13-14 के लेवल को तोड़ देगा तो 20 का लेवल दिखा देगा, लेकिन अगर वो नहीं तोड़ पाएगा तो डेफिनेटली ये वापस आपको 8-9 की रेंज में जाता नज़र भी आ सकता है। और यही वजह है कि ये लेवल इंपॉर्टेंट है, इस लेवल का टूटना इंपॉर्टेंट है। अगर टूटता है तो ठीक है, नहीं टूटता है तो दिक्कत डेफिनेटली यहाँ पर हो सकती है। और अगेन मैं कहूँगा यहाँ पर कि फंडामेंटली कंपनी उतनी साउंड नहीं नज़र आ रही है, लेकिन अगले कुछ क्वार्टर के नंबर्स डेफिनेटली इंपॉर्टेंट रहेंगे इनके, कि जो कंपनी ये चाहते हैं ट्रांसफॉर्म करना ईवी में और मतलब ईवी में अपने आप को प्रेजेंट करना, वो देखना रहेगा अगले कुछ क्वार्टर में वो वाकई में इसमें इसमें सक्सेसफुल हो पाए हैं कि नहीं, या फिर जो कंपटीशन इस सेक्टर में बहुत ज़्यादा होने वाली है उसमें ये कहीं पिछड़ के रह जाते हैं। तो अगले कुछ क्वार्टर के नंबर्स मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट होंगे, और जब तक वो नंबर्स नहीं आते तब तक मैं इसको लॉन्ग टर्म के लिए अभी के लिए कंसिडर बिल्कुल भी नहीं करूँगा। और जो तेज़ी आ रही है उसकी कोई खबर नहीं है, क्यों आई है कोई वजह नहीं है। और यही है कि भैया मैं अभी इसको अवॉइड करना मेरे हिसाब से ज़्यादा पसंद करूँगा। बाकी मर्ज़ी आपकी है। वीडियो को यहीं पर एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहले बाहर आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Urja Global के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी और पेनी स्टॉक के ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊँ तो कमेंट में जिस किसी पेनी स्टॉक के ऊपर आप वीडियो चाहते हैं उसका नाम लिखिएगा। अगर ज़्यादा कमेंट आएगी तो डेफिनेटली उसके बारे में भी हम बातचीत ज़रूर करेंगे। Thank you.